जान जी जैमा तदी कैसे हो आप सभी तो मैं ठीक हूँ और स्वागत है आपका एक नई वीडियो में अभी हम लोग जा रहे हैं गाउं में आज मिटिंगे गाउं में महिला मंदल की सब की समझ लो आप क्योंकि दो अक्तूबर को जो ग्रामसभा होती है उससे पहले एक रूल बनाया गया है कि गाउं गाउं में जाकर वार्ड मेंबरों को जो है सभाएं स्थापित करनी है मीनी ग्रामसभा जिसको बोलते हैं तो यह पहले से जब मैं भी थी वार्ड मेंबर तब से तो अभी हम सभी एक घर में होती है मिटिंग वहां पर वार्ड मेंबर आएंगे हमा को भी दिखाते हैं और सभी को ग्राम सभा में जाना चाहिए यह मीनी ग्राम सभा है तो चलो निर्मादी जी के घर के पास हम पहुंच गये और वो निकल नहीं वाली है वो निकल गई है तो यहां पर यह देखिए हम सभी गाउं की ओरते बैठी हुई थी और डिसकुसन हो रह देखिएगा और बहुत अच्छा वीडियो आप से न कुछ शेर भी करा है मैंने और फिर रंजु हमारे घर भी आई थी उसको चाय पिलाई कॉफी पिलाई और बहुत सारी गपे मारी मैंने रंजुने न गाना भी सुनाया आप लोगों को एक तो आप पूरा वीडियो और अज मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आया हुआ था पहले में नॉर्मल थी अच्छानक से मुझे एक दम से गुस्सा आ गया था तो यह देखिए सब भी बैठी हुए थी हम यहां पर और भी थी कुछ मेरी साइड थी मैं निरुला दिदी वगेरा हम वारली साइड बैठे थे क्योंकि दूप आ रही थी न तो बहुत दूप लग रही थी तो दूप में नहीं बैठा जा रहा था तो हम इदर कुछ आया को आ रहे थे वार को ठीक है तो चलिए भी मैं आपको घर में मिलूंगी मैं बताती हूं कि किस चीज के बारे मेटिंग तो मैं आ चुक मैंने एक वीडियो बनाया था आपको याद होगा शायद आप लोग तो हमेश्चा से जूड़े हो तो उसमें मैंने यह बोला था मैं कभी गाओं की बात नहीं लगाती आप लोगों को पता है और नहीं मैं कभी परिवार की बात लगाती हूं है ना पता है ना आप लोगों को आप लोगे हमेज़ा से देखते हो फॉलो करते हो तो कि डिंट हो जाती है कि जैसे पता नहीं कि घ्म करेब्स काम सब्सक्राइब करते हो तो यह। पाईब्सफाद जाता है यह थो घशा साव टेया कुछ को मुझे नहीं किसी चीज पता उसने कहां से जोड़ा है पानी मुझे वो भी नहीं था पता लेकिन एक परिवार है कोई भी है मैं ना फिर भी नहीं लोगी किसी ने उसको बता दिया उसको जिसका वो घर बन रहा है और जिसका पानी बंद गए था कि मधुने अपनी वीडियो में कंप्लेंट करिए ते और यह चीजे मैं बिलकुल भी नहीं मानती इस वाज़ेसे मैं बहुत लोगों से कट रहते हूँ क्योंकि मैं बहुत निस्पक्ष हूँ और जितने मैं भोली दिखती हूँ आप लोगों को मतला मैं सुस्तिन ना मैं बहूत खराब भी हूँ लेकिन क्यों जब बात आती है अपने एगो पे अपने मांसम्मान पे और अपने जूट पे ठीक है तो जूट ना तो मैं बोलती हूँ मैंने सरफ इतना तो वीडियो में कि यह पानी वालों को बोला था तो और उसे मतले कैसी और ते यार कैसी मतले आगे जूट बोलना इस तरह से आगे से आगे बात को बढ़ाना मुझे आज बहुत गुसा आया मैंने आज भी नाम नहीं मुझे पता लगए कि किस ने बोला मैंने एक बात बोली रहने का तुम लोग मतलब इतना बड़ा वो कैसे बोसकते हो कि तुम्हारे में हिम्मत है तो सामने बोला नहीं किसीने कुछ नहीं और मैंने उनको साब बोल दिया कि मेरे बारे में हर गाउं में होता है ना इसी ने वो कर दिया उसने वो कर दिया मैं आप मेरे को इतना गुसा है, मैंने कभी किसी की बात नहीं लगाती, मैं डंके की चोट पे कहती हूँ, मैं कभी किसी की बुराही नहीं करती, मेरे को इतना टाइम नहीं, मैं अपने घर में रहती हूँ, पड़ी और किसी की बुराही नहीं, कहां पर क्या हो रहा है, मुझे कोई पत मैं आपने अबना सब के साथ अच्छी रहती हुआ अगर मुझे पपता लग जाता है तो मैं सची बात बता हूं मैं बहुत गंदी हूं बहुत खराब हूं मैं सो आदमियों के बेच में उस आदमी को पूस देती हूं कि ऐसा क्यों बोला मिले को प्रूफ दे जूट बोलने का और जब तक ऐसा होगा नहीं न तब तक जूट बोलने आ रही ओरते मैजर बोलते हैं जिसको लडाने वाली ओरते तो यह बात थी तो मैंने उपर ना कुछ भी शूट नहीं कर और मैं चुप चाप घर को आ गई फिर अभी मेंबर हैं बारें बाड मेंबर यहां पार है बहुत हिजड़ देटी हो मुहँ के ऊपर मिठ् Colonel मुढकर मुट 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 करें सुझने है चुरी चलाते हैं लोग ह्या तो मतलीं दूसरी की उस से जलते हैं कि यह क्यों कि आपकी क्यों किया क्या क्यों क्या क equally मेरे कानव मैं वड़े दिलों से पांचिते हैं एक की बोला है हां तो उनकी साथ और मैं हमेशा पाउं छूने या गले जो भी रिस्पेक्ट देनी ऐसे गाउंवालों की तरह है ना नीचे ना बहुत था कांटा यार वो लग गया पाउं में यह जो यह दुख अपने आप ही करती हुए जी यह थे ना उस दिन लगाया थे हमने कां हो सकता है कोई पाई यह वाले पास कितीन दिने म्य बैठटeline फिर मैं आपसे बाते करती हूं घर में यह प्रॉबलम है पीर Ganekva बहुत बात बताने से न DARू दें कि उनके पतार लगता है कि तो मतलब नहीं बोलते क्या कूंक Adri दोगलापन कभी नहीं मानते आदमी के बीच में कसम खाके बोड़ रही हूं मुझे पता नहीं माता नानी का इस चीज के पीछे बहुत बर्दान समझ लो आप सुरू से बच्पन से और इस वज़े से मैं कभी-कभी ना बहुत अकेली का मतलब कि मेरे विचारों के साथ ना बहुत कम लोगों के विचार मिलते हैं यह एक को लड़ा देना दूसरे के साथ बातें लगाना एक दूसरे के पास वो चीज़े मेरे से नहीं होती ठीक है तो इस वज़े से जो मेरे बहुत कम लोगों के कुए हमेशा हंसके मुझे कि इस दो तॉसाल कि सी भाट किसी बात निल गाई है कभी परिवार में लडाई जगन नहीं होते मैं लगा कभी कभी नहीं गाउन वालों की तो ओक लगानी मैं आ किसी की नहीं लगाती है न जाया बहुत दूर रहते हुं चीजों से एर गुमेर्स क्या बोलते हैं उसको जो आपसी कंट्रोर सी मैं इन चीजों से बहुत दूर रहती हूं फिर भी अगर कोई सिर के उपर चड़ता है नो तो फिर मेर से बरदास्त नहीं होता है चलो आगी उसने वहला कली बात कर रहे हैं अब यह पार चली गए अंजु के गर में तो मैं इसको चाय पी बीचुकी है अब लोगों को मिलाती हूं से यह देखो आज ना यही बात करेगी एले तिना साफ नहीं आया करता है यह दिखा मैंने चाय भी पी लें क्या बनाया था नचुमेन तरको कॉफी बनाया थी और चिप्स थे चिप्स थे आज नहीं बिल्कुल भी वह एक हो कीजा में अच्छी हम से खनक ह тебе आजा ज को अर्ड़ा में और भी उप्सकोच थे की बारे में बहुत आप काम रहता है भी लांटृ भी इने को सो क्यों पूंवेन उनका ghar में वह यह दो टीड़ता है उनका अबना पढ़ता है भी आंग सिनम metrics ठालवां तरको ब मतलब इसा नहीं बहुत अच्छे हैं लेकिन हम खुश हैं अपने लाइफ में हम खुश रखते हैं जैसे भी हैं कमा के खाने हैं बहुत अच्छे हैं और इसका माइक जो बोन महूल में बहुत से लोग जानते हो ने एक ने मुझे पहले कमेंट किया था कि यह तो अंजु मेंबर है और यह 2 अक्तूबर को बुलाने गे थी बाकि थोड़ा सा तू बता दे वे जैसे आना चाहिए जी जैसे बीपेल वारे हैं और जैसे काम पड़ेंगे किसी के जनल हाउस है तो सबको तो आना पड़ेगा जब जनल हाउस पूरा ही नहीं होगा तो काम कैसे पड़ें स सबस्के बारे जल बोल जाहिए तो अघर उसमें ना जाएं लोग तो फिर बोलते हैं गए कोई नहीं काम काम कैसे हो सकते हैं तो यह आई थी कि जनल के पहले काम नहीं पड़े थे ना उसके बारे में भी में मिटींगी तो तो उनके हम सेलफ दारेंगे सबसे पहले मेंने हंग वाया मेरा कोई काम नहीं हो प्रेंड में पूरी सबसे कि मेरा काम भी नहीं हो आस्तर कोई भी काम नहीं हो देआया उसके इसके लिए जब मिल रही है सब को सुभीदा है ना हम जितने भी नीचे से कहलूर बोलते हैं माई के साइड को तो बोलते हैं कि वहां की ना गाती बहुत है आज मैं इसके साथ एग गाना गांगे आप लोगों को सुनाओंगे गाखे जला जुह शुरू करते है तुने कैसा बनाया है नाजरी का भाग मईया तुने कैसा बनाया है सिता जैसी नारी को राबन ने सताया है सिता जैसी नारी को राबन ने सताया है उसके पती ने उसको बन बन में गुमाया है नारी का भाग में तू ने कैसा बनाया है नारी का भाग में तू ने कैसा बनाया है द्रोपता जैसी नारी को दूसा सन ने सताया है उसके पती ने उसको जुए में हराया है तो जै माटा दी बहुत अच्छा गाया इसने पर कभी होगा कहीं कुछ ने करूना की वज़ने से कुछ हो नहीं पह रहा है पिर से कहीं होगा तो इसको आपको साथ में गाना मिलेगा कहीं कि जरूर गाएंगे तो ठीक है जै मातादी कर दो हैं जै मातादी कि राम राब जी